हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार, मैं आपकी दोस्त अर्चना। आज मैं बनाने जा रही हूँ नान खटाई। बहुत ही आसान सी रेसिपी और बहुत जल्दी भी बन के तैयार हो जाएगी। अगर आपके घर में माइक्रोवेव है तो आप उसमें बेक कर सकते हैं, बहुत अच्छी बेक होती है। अगर आपके पास माइक्रोवेव नहीं है तो आप कुकर या कढ़ाई में भी बना सकते हैं। मैं आपको सब चीज़ों से बनाना बताऊंगी आज। तो चलिए इसको बनाना शुरू करते हैं। नान खटाई बनाने के लिए यहाँ मैंने लिया आधी कटोरी घी, देसी घी लिया है, आप बटर भी ले सकते हैं, और थ्री फोर्थ कटोरी, इसी कटोरी से ही नापा है मैंने, मतलब पौना कटोरी आप कह सकते हैं powder sugar. अब हम इसे अच्छे से मिक्स करेंगे और मिक्स करके इसको अच्छे से फेंटना है जब तक कि थोड़ा सा फ्लफ़ी ना हो जाए। देखिए इसका कलर भी थोड़ा सा लाइट हो जाएगा, थोड़ा सा इसमें एयर अंदर हो जाएगी तो थोड़ा फ्लफ़ी नज़र आएगा, सॉफ्ट। ये देखिए मेरा सॉफ्ट नज़र आ रहा है। इस स्टेज तक हमें फेंटना है। अब हम यहाँ पर इस स्टेज पे डालेंगे इसमें बेकिंग पाउडर। मैंने एक चम्मच जो है बड़ी वो बेकिंग पाउडर की ले ली है। उसको अच्छे से मिक्स करेंगे, बट ज़्यादा नहीं फेंटेंगे। अब हमें हम डालेंगे इसमें सूजी। मैंने दो बड़ी चम्मच सूजी ली है और दो ही बड़ी चम्मच बेसन लिया है। साथ ही मैंने मैदा ली है, वो पूरी एक कटोरी उसी कटोरी से नापा है जिससे घी और चीनी नापी थी। यानी एक कटोरी मैदा है मेरी, उसमें मैंने पौन कटोरी चीनी ली है और आधा कटोरी देसी घी। अब अच्छे से मिक्स कर लिया, इसको हटा के हाथ से हम इसको बनाएंगे। बिल्कुल एक डो तैयार कर लेंगे, सॉफ्ट सा अच्छा सा डो तैयार हो जाएगा हमारा इससे। देखिए इस तरीके से मल के हम इसको डो तैयार कर लेते हैं। देखिए मेरा डो तैयार हो गया है। अब हम नान खटाई बनाना शुरू करने से पहले अपना बर्तन प्री हीट कर लेंगे जिसमें हमें बनानी है, चाहे कुकर हो या कढ़ाई। तो कुकर अगर लेना है तो आप उसमें पहले नमक डाल दीजिएगा, इससे जो है हीट चारों तरफ इक्वल आती है। कोई भी स्टैंड ले सकते हैं, रिंग हो आपके पास वो ले लीजिए जिस पे आप बर्तन रखेंगे नान खटाई का। अब इसको बंद करके रखेंगे प्री हीट होने के लिए, सीटी बिल्कुल मत लगाइएगा, ध्यान रखिएगा। और इसको चार पाँच मिनट के लिए गर्म होने देते हैं। इतने हम बर्तन तैयार करते हैं, उसको ग्रीस कर लेते हैं घी लगा के। अब बनाएंगे नान खटाई। हम इससे छोटी छोटी सी बिल्कुल बॉल्स बनाएंगे, छोटी छोटी बॉल बना के इस बीच में छेद कर देंगे और इसमें लगाएंगे। मैंने थोड़े से पिस्ता ग्रेट करके लगाए, ऑप्शन है, आप चाहें तो लगाएं, ना चाहें तो मत लगाइएगा। और इसको हम इस तरीके से अपनी नान खटाई बना के सारी तैयार कर लेते हैं। मगर ध्यान रखिएगा इनमें गैपिंग ज़रूरी है, आप सारी एक साथ मत रखिएगा। मैंने जैसे सारी बना दी हैं, मिक्स मत करिएगा क्योंकि फूलती हैं थोड़ी। मैंने यहाँ कढ़ाई ऑलरेडी गर्म कर रखी है, उसमें मैं आपको कढ़ाई में बेक करके दिखाती हूँ इसको। ऐसे रख दी मैंने अपनी प्लेट, ऊपर से ढक देंगे प्लेट से और इसको 10-12 मिनट के लिए ऐसे ही ढककर पकाएंगे। अब ये मैंने प्लेट तैयार करी माइक्रोवेव की, इसको मैं माइक्रोवेव में रखने जा रही हूँ। 180 सेंटीग्रेड पे रखना है हमें 10 मिनट के लिए। ध्यान रखिएगा 180 सेंटीग्रेड पे मात्र 10 मिनट में हमारी ये बेक हो जाएंगी। अब इतनी ये तैयार हो रही है, इधर ये तैयार हो चुकी हैं, इनको देख लेते हैं। देखिए कितनी बढ़िया मेरी बेक हुई है। अब इनको यूज़ करने के लिए पहले ठंडा होने दीजिएगा, मैं इसको निकाल के ठंडा होने के लिए रख देती हूँ।
देखिए ठंडी हो गई हैं, मैं आपको दिखाती हूँ कितनी अच्छी देखिए बेक हुई है हमारी ये। ये मैंने कढ़ाई में बेक करी है, ऐसी कुकर में भी बेक हो जाएँगे और ये माइक्रोवेव की हैं। माइक्रोवेव में भी बहुत अच्छी बेक होती हैं, बल्कि माइक्रोवेव में जो कलर है वो बिल्कुल सेम वाइट सा ही कलर रहता है, इसमें थोड़ा कलर डार्क हो जाता है, बस इतना अंतर है, बाकी बेक बहुत अच्छी होती है दोनों में। आप इनको सर्व कर सकते हैं स्नैक्स के रूप में, कैसे भी आप खाइए, नानखटाई तो बहुत स्वादिष्ट लगती है। तो फ्रेंड्स हमारी तो नानखटाई बन के तैयार हैं। मैं चाहती हूँ आप भी इसी तरीके से नानखटाई अपने घर में बनाएं, खाएं और फिर अपने अनुभव मेरे साथ ज़रूर शेयर करें। धन्यवाद।